Divya Sharma www.myfitnessbeauty.com.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि यूरिक एसिड, high BP और Cholesterol को हम बिना दवाई के कैसे ठीक कर सकते हैं। इन तीनों की एक ही, इन तीनों का एक ही इलाज है, तो वो एक इलाज कौन सा है और उसे कैसे लेना है, कितने दिन लेना है। अगर आप हार्ट अटैक के खतरे से बचना चाहते हैं तो इस इलाज को जरूर करें, क्योंकि high BP, Cholesterol और यूरिक एसिड ये तीनों के तीनों ही हार्ट अटैक की तरफ इशारा करते हैं। जो यूरिक एसिड है उसका अर्थराइटिस, उससे अर्थराइटिस और ज्वाइंट पेन की प्रॉब्लम क्रिएट होती है, gout बन जाते हैं, कहीं भी गांठें बन जाती क्रिस्टल जैसी। उसके अलावा जो Cholesterol है, Cholesterol में ब्लड जो है वो थिक हो जाता है, मोटा हो जाता है और उसका फ्लो बेटर नहीं हो पाता और हार्ट तक प्रॉपरली ब्लड नहीं पहुंच पाता, तो हार्ट अटैक हो जाता है। ये सारी की सारी तीनों की तीनों चीजें, तीनों की तीनों बीमारियों का कारण एक ही है कि ब्लड के अंदर एसिड का बढ़ जाना। अगर हम चाहते हैं कि हमारे ब्लड के अंदर एसिड नहीं बढ़े, हम हार्ट अटैक के खतरे से बचना चाहते हैं, Cholesterol कंट्रोल में रहे, high BP भी कंट्रोल में रहे और यूरिक एसिड ठीक हो जाए, तो इन तीनों बीमारियों का एक ही इलाज है, वो बहुत आसान है। आप अपने ब्लड से यूरिक एसिड यानी अपने ब्लड से एसिड को बाहर कर सकते हैं और हार्ट अटैक के खतरे से बच सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, अर्जुन की छाल, आपने नाम सुना होगा, अर्जुन की छाल एक ऐसी औषधि है आयुर्वेद में जिसके द्वारा आप high BP यानी कि हार्ट अटैक के खतरे से भी बचेंगे और Cholesterol, ये हार्ट अटैक और Cholesterol तो आपस में बिल्कुल जुड़ी हुई चीजें हैं। जिसको high BP हो चुका है उसे Cholesterol होगा ही होगा। तो इन सब का, इन दोनों का रिजल्ट क्या है, हार्ट अटैक। अगर आप हार्ट अटैक से बचना चाहते हैं तो वो बचना बहुत आसान है। आपको साल में एक बार, साल में एक बार एक महीना रेगुलर आपने अर्जुन की छाल का पानी पीना है, ये काफी है हार्ट अटैक के खतरे से बचने के लिए। तो आपको क्या करना है, आपने एक चम्मच अर्जुन की छाल लेनी है, एक चम्मच अर्जुन की छाल को एक गिलास पानी यानी डेढ़ गिलास पानी में बॉईल करना है। जब ये पानी पौना गिलास रह जाए, आध, एक से थोड़ा सा कम यानी डेढ़ से सही आधा रह जाए, तो आप इसे गुनगुना कर लीजिए और पी लीजिए। ऐसा करने से यूरिक एसिड ठीक हो जाएगा।
जो Cholesterol है वो ठीक हो जाएगा, high BP ठीक हो जाएगा, यानी कि हार्ट अटैक का पूरे का पूरा खतरा टल जाएगा, ज्वाइंट पेन का खतरा टल जाएगा। जो भी लोग यूरिक एसिड से बहुत परेशान हैं, उनके हाथ पैर दर्द होते हैं, मुड़ रहे हैं, तो उनको भी ये चीज फॉलो करके यूरिक एसिड से बच सकते हैं। जो जिनको high BP है उनको भी ये चीज जरूर करनी चाहिए, जिनका Cholesterol बढ़ता है उनको भी ये चीज जरूर करनी चाहिए। या फिर तो आप अर्जुन की छाल का पानी पिएं, एक इसका और इलाज है, आप इनमें से कोई भी कर सकते हैं। यूज उसमें भी आपको अर्जुन की छाल ही करनी है। उसे करने का तरीका क्या है, आपको अर्जुन की छाल लेनी है आधा चम्मच। जो ये पानी था ये तो आपने मॉर्निंग खाली पेट पीना है, लेकिन जो ये आधा चम्मच हम अर्जुन की छाल ले रहे हैं और इसमें दूध में बॉईल कर रहे हैं इसे, और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें गुड़ या मिश्री कुछ भी मिला सकते हैं। ये आप एक गिलास दूध कभी भी ये मिश्रण तैयार किया हुआ कभी भी पी सकते हैं। लेकिन एक चीज का ध्यान रखें कि इन दोनों में से कोई एक चीज को ही फॉलो करें। ये भी आपको एक महीना करना है, वो भी एक महीना। अगर आप चाहते हैं <clears throat> कि Cholesterol और high BP ये दोनों बीमारियों से आप पूरी तरह से बचे रहें, यानी हार्ट अटैक के खतरे से बचे रहें, और यूरिक एसिड और अर्थराइटिस इन चीजों से भी बचे रहे, तो आपको इन तीनों का एक ही इलाज है, अर्जुन की छाल। आयुर्वेद में इससे बेस्ट इन तीनों का इलाज एक साथ नहीं है। इसके और भी बहुत से बेनिफिट्स हैं, लेकिन एक चीज का ध्यान रखें, इसे महीने से ज्यादा यानी एक साल में एक महीने से ज्यादा कभी नहीं लें, क्योंकि ये एक मेडिसिन है, एक इलाज है, कोई रोटी नहीं है जिसे हम सारी उम्र खाना है। आप एक इलाज कर रहे हैं किसी बीमारी का, किसी तकलीफ का, तो आपको इसको एक साल में एक महीना ही लेना है ताकि आप हार्ट अटैक के खतरे से, high BP, Cholesterol से बचे रहें। ये जो इंफॉर्मेशन है, अगर आप इसी इंफॉर्मेशन को पंजाबी में सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पंजाबी में लिंक दिया गया है, वहां आप इसे पंजाबी में सुन सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर करें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इंफॉर्मेशन, उसके अपडेट्स भी आपको मिलते रहें। मिलते हैं एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.